हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं आलू और परवल की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी, जिसके आगे आपको नॉनवेज भी फेल लगेगा। ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस सब्जी को हम बिल्कुल देसी स्टाइल में बनाएंगे, यानी हम इसमें बिल्कुल देसी मसाले का इस्तेमाल करेंगे। इसका स्वाद और इसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। इसके लिए आपको इस सब्जी को खुद बनाना होगा। अगर आप एक बार इस तरीके से आलू परवल की सब्जी बनाते हैं तो आप बार-बार इसी तरीके से इस सब्जी को बनाएंगे। अगर आप मेहमानों को ये सब्जी बनाकर खिलाएंगे तो वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए परवल। तो यहाँ पर लगभग आठ दस परवल है। परवल का हम ऊपर और नीचे का हिस्सा काट लेंगे और परवल को बीच-बीच से छील लेंगे। इसके बाद इन्हें हमें इस तरह से गोल-गोल दो तीन टुकड़ों में काटना है। इसके बाद हमें चाहिए आलू। तो यहाँ पर चार से पाँच आलू है। इनको पहले हम उबाल लेंगे। इसके बाद इनका छिलका उतार लेंगे और इनको इस तरह से मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसके बाद एक कढ़ाई में हम सरसों का तेल डालकर गर्म करेंगे। आप इस सब्जी को सरसों के तेल में ही बनाइए, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो तेल जब गर्म हो जाए तो यहाँ पर हम डाल देंगे परवल। परवल डालकर इसको थोड़ा सा चलाएंगे और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर पहले हम परवल के हिसाब से ही नमक डालेंगे और साथ ही साथ डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी। अब नमक और हल्दी डालकर परवल को हमें तब तक भूनना है जब तक परवल जो है वो एकदम अच्छे से पककर सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और ये हल्के गोल्डन कलर के नहीं हो जाते हैं। तो जब तक परवल भूनता है, चलिए हम प्याज काट लेते हैं। तो यहाँ पर लगभग चार बड़े साइज़ के प्याज है, तो इनको हम काट लिए हैं इस तरह से लंबा लंबा। प्याज इस सब्जी में आप अगर थोड़ा ज़्यादा डालेंगे तो इससे ये सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है। तो इतने देर में परवल जो है ये भी एकदम अच्छे से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसके बाद क्या करना है कि हमें इन्हें एक प्लेट में निकाल लेना है। परवल को जब हम इस तरह से एकदम गोल्डन करके फ्राई कर लेते हैं तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। तो जब भी आप आलू परवल की सब्ज़ी बनाएं तो आप परवल को इस तरह से फ्राई कर लीजिए, जिससे सब्ज़ी जो है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब जो कढ़ाई में तेल बचा था तो उसी तेल में हम डाल देंगे तेज़पत्ता और साथ ही साथ यहाँ पर हम डाल देंगे जीरा। जब जीरा तड़क जाए तो फिर जो हम प्याज काट कर रखे थे उसे इसमें डाल देंगे।
अब प्याज डालकर इसको हम चलाएंगे और यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो नमक हम पहले भी डाले थे परवल में और यहाँ पर हम प्याज के हिसाब से नमक डाल दे रहे हैं और प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। तो प्याज जब तक भूनता है चलिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला में हम वही मसाला लेंगे जो एकदम बेसिक मसाला होता है। जैसे हम ले रहे हैं लहसुन, अदरक, यहाँ पर है थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ी लाल मिर्च, साथ ही साथ हम लेंगे एक चम्मच के जितना जीरा और एक चम्मच के जितना धनिया। अब क्या करना है कि इन सबको हम एक साथ मिक्सर में डाल देंगे और इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इस मसाला में हम टमाटर वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे। इस सब्ज़ी में हम दही, क्रीम ये सब भी नहीं डालेंगे। जैसे एकदम देसी तरीके से सब्ज़ी बनती है, जैसे पुराने ज़माने में सब्ज़ी बनती थी, वैसे ही हम इस सब्ज़ी को बनाएंगे। तो आप मसाला का कलर देख सकते हैं। हम यहाँ पर हरी मिर्च और लाल मिर्च दोनों को मिला कर लिए हैं, जिससे कलर भी अच्छा आया है। तो प्याज जो है इधर एकदम अच्छे से भून गया है। तो इसके बाद यहाँ पर हम इस मसाला को डाल देंगे और इसे पानी से अच्छे से धोकर डाल देंगे ताकि मसाला जो है वो ज़रा सा भी वेस्ट ना हो। और मसाला को हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे हल्दी और हल्दी डालकर इस मसाला को हम धीमी आंच में अच्छे से भूनेंगे। इस सब्जी में हम कोई भी पाउडर मसाला का यूज़ नहीं किए हैं। यहाँ हम जो खड़े मसाले होते हैं उनको घर पर पीस कर यूज़ किए हैं, जिससे ये सब्जी से इतनी अच्छी खुशबू आती है कि मैं क्या बताऊँ। आप जब भी घर पर मसाला पीस कर बनाते हैं तो उससे एक अलग ही खुशबू आती है। तो मसाला जो है इसे हमें बहुत ही अच्छे से भूनना है जब तक इसे तेल अलग ना होने लगे। और तेल जब इससे अलग होने लगे तो फिर यहाँ पर हम डाल देंगे पानी। तो पानी जो है हमें थोड़ा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि इस सब्जी में हल्की सी ग्रेवी होती है। तो आप अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें पानी डाल दीजिए और पानी डालकर मसाले को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर हम नमक टेस्ट कर लेंगे। अपनी ज़रूरत के अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और इसके बाद हम पानी में अच्छे से उबाल आने का वेट करेंगे। तो जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तो इसके बाद जो आलू को हम बॉईल करके छील कर रखे थे तो उसे इसमें डाल देंगे और साथ ही साथ जो परवल फ्राई करके रखे थे उसे भी इसमें डाल देंगे। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ हम थोड़ा सा गरम मसाला कूट लेंगे। तो गरम मसाले में मैं यहाँ पर ली हूँ हरी इलायची, दालचीनी और लौंग और इसको हमें कूट कर डालना है तो इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। और साथ ही साथ यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। ध्यान रहे कसूरी मेथी को बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, नहीं तो टेस्ट जो है वो कड़वा हो जाएगा।
तो इनको डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इस सब्जी में हमें दम लगाना है। जिस तरह हम आलू दम बनाते हैं, आप इसे एक तरह से आलू और परवल का दम भी कह सकते हैं। इसे हमें धीमी आंच में ढककर पाँच से छः मिनट तक दम लगाना है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे कि ढक्कन हटाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जी जो है वो बनकर पूरी तरह से तैयार हो गई है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है और जैसे जैसे ये ठंडी होती जाएगी तो ये और भी गाढ़ी होती जाएगी। और हमारे आलू और परवल जो है वो भी एकदम अच्छे से पक गए हैं। हमारी सब्जी अभी से ही कितनी लजीज दिख रही है। आप इस सब्जी को रोटी, पराठा, पूरी, चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप एक बार इस तरीके से आलू परवल की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe. Thank you.